हाय दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं 2024 में upcoming bikes के बारे में। वो है roadster जो कि 452 सीसी का मॉडल है एंड साथ साथ उसके बाद स्क्रैम्बलर है, उसके बाद bobber मॉडल है एंड ऐसी बहुत सारी चीज़ें जो है 2024 में देखने को मिलेगी। तो दोस्तों डिटेल में जानते हैं कौन कौन सी अपकमिंग बाइक है royal enfield की, तो चलिए जानते हैं। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करूं उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, ताकि ऐसी ही वीडियो आपको टाइम टाइम आ सके।
अपडेट है bobber 350 पे। दोस्तों एक यूट्यूबर ने इसका एग्जॉस्ट नोट भी कवर किया एंड बहुत सारी डिटेलिंग भी उसमें कवर हो रही है। पहले अगर आप देखेंगे तो वैसे तो एक क्लासिक बेस मॉडल आपको लग रहा होगा, बट बहुत ही शॉर्ट है because rear wheel जो है वो शॉर्ट किया हुआ है, इसके वजह से आपको थोड़ी बाइक जो है शॉर्ट लग रही होगी। एंड हेडलाइट असेंबली आपको जो है एलईडी मिलने वाली है, इंडिकेटर्स में एलईडी आपको दिख रहे होंगे। जो चेंजेस में किए हुए हैं वो आपको दिख रहा होगा हैंडल बार, हैंडल बार जो है थोड़ा सा यू आपको ज़्यादा दिखाई दे रहा होगा। एंड एग्जॉस्ट जो है ना वो भी थोड़ा सा चेंज किया गया है। एंड अगर आप साइड वॉल देखेंगे टायर के तो वो भी वो रेट्रोफिटेड लग रहे हैं, मतलब प्रॉपर ये प्रॉपर टाइप मॉडल जो है वो बनाया जा रहा है। एंड दोस्तों पहले आप सुनिए एग्जॉस्ट नोट, फिर हम बात करते हैं। दोस्तों एग्जॉस्ट नोट बहुत ही सही साउंड कर रहा है, स्टॉक साइलेंसर में भी अच्छा साउंड जो है सुनने को मिल रहा है। हालांकि इस मॉडल में ज़्यादा वर्किंग नहीं है, प्राइसिंग जो है 1.90 टू 2 लैक्स कहा जा रहा है।
अगर थोड़ा डिटेलिंग बात करें इस बाइक के बारे में तो दोस्तों ऑलरेडी जो है हमने इसके बारे में बहुत सारे डिटेल क्लियर कर दिए। एंड ये दोनों बाइक जो हिमालयन न्यू himalayan 452 है और scram 450 है, दोनों साथ में ही जो है टेस्टिंग हमने देखी। 2022 में कुछ टेस्टिंग इसकी इमेजेस लीक हुई थी। एंड ये बाइक जो है दोस्तों जिसमें अपडेट ये आ रहा है कि इसमें टोटल आपको 6 कलर ऑप्शन मिलेंगे। ऑलरेडी इसका रेंडर इमेज जो है वो रशले ने शेयर किया हुआ है, वो थोड़ा जस्ट कुछ आइडिया के लिए लुक जो है किस तरह से देखने वाला है। हालांकि कलर ऑफ स्कीम जो है वो क्लियर नहीं है, बट 6 कलर ऑप्शंस का अपडेट आ रहा है। एंड लॉन्च जो है कहा जा रहा है कि दोस्तों जो कि अगस्त के आसपास कहा जा रहा है, तो टारगेटेड डेट जो है अगस्त के आसपास है। एंड प्राइसिंग जो है इस बाइक का कहा जा रहा है कि two, two point twenty five to two point forty lakhs तक जो है इस प्राइस का रहने वाला है। एंड थोड़ा फीचर्स पे अगर हाईलाइट करते हैं तो उस पर भी सेम जो न्यू हिमालयन का इंजन है वो सेम टू सेम इसमें यूज़ किया जाने वाला है। एंड टोटल इस शेरपा इंजन में ना टोटल फाइव कलर फाइव जो बाइक्स हैं वो लॉन्च की जाएंगी। उसका डिटेल भी हमने पहले ही बात कर रखा है कि जो 450 सीसी इंजन है उसमें टोटल 5 बाइक्स आने वाली हैं। एंड उसमें से हमने 3 जो है ऑलरेडी देख रखी है। एक हमने रैली वर्जन, रैली एडिशन देख लिया है हमने, हिमालयन जो मॉडल है न्यू हिमालयन वो हमने देख लिया। एंड तीसरा मॉडल जो आप सामने देख रहे हैं वो ये है जो कि scram 450 जो है अभी कहा जा रहा है। एंड roadster भी कहा जा रहा है, roadster 450 भी कहा जा रहा है। अब इसका एक्चुअल नेम क्या होगा वो तो बाद में देखा जाएगा। बट दोस्तों इसमें आपको यूएसडी फोक्स नहीं मिलने वाला है, इसमें कन्वेंशनल फोक्स जो है आपको मिलेगा। साथ ही साथ आपको पीछे रेयर में जो है मोनोशॉक देखने को मिल रहा है। एंड इसमें अलॉय व्हील्स ट्यूबलेस टायर का ऑप्शन भी जो है आपको देखने को मिल रहा है, जो कि बहुत ही सही है। एंड कहा ऐसा जा रहा है कि इसमें जो इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर सेम जो आपका हिमालयन में देखने को मिल रहा है ना, वो सेम इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर इसमें भी जो है आपको देखने को मिलेगा। बाकी एग्जॉस्ट, इंजन, साउंड जो है वो same to same new Himalayan जैसे ही रहने वाली है। एक रफ आइडिया जो है टारगेट के साथ जो है royal enfield चलती है, तो अगस्त तक का जो लॉन्च है होप्स हो कि उस टाइम से पहले पहले जो आपको इसका इस बाइक का लॉन्च जो है देखने को मिले। हालांकि टेस्टिंग वीडियोस आपको जल्द ही जो है बहुत सारी देखने को मिलेगी।
Scrambler 650 ग्लोबली टेस्टिंग की जा रही है। एंड दोस्तों वैसे तो ये इंटरसेप्टर बेस्ड मॉडल है, बट दोस्तों इसमें बहुत सारे फीचर्स जो हैं वो चेंज किए जा रहे हैं। पहला अगर आप यूएसडी फोक्स देखेंगे तो वो हाईलाइटिंग फीचर है, single side exhaust, super Meteor वाली हेडलाइट लगा रखी है, हैंडल बार राइजर्स आपको दिख रहे होंगे, थोड़ा हैंडल बार हल्का स्ट्रेट आपको दिख रहा होगा। हैंडल बार असेंबली जो है वो same to same super Meteor वाली ही होगी। एंड इसका इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर जो है वो भी आपको सिंगल दिखाई दे रहा होगा, जो कि आपको सुपर मीटियोर जैसा ही देखने को मिलने वाला है। सीट जो है वो भी स्क्रैम्बलर वाली सीट लगाई गई, राउंड टेल लाइट इंडिकेटर जो है एलईडी वाले, ये सारे जो हैं चेंजेस आपको जो है अपकमिंग scrambler 650 में देखने को मिलने वाले हैं। प्राइसिंग 3.5 लैक्स जो है एक्स शोरूम कहा जा रहा है स्टार्टिंग, बट बाइक थोड़ी छोटी सी जो है अभी लग रही है, अभी फाइनल नहीं हुई है, बट थोड़ा छोटा जो है लुक इसका लग रहा है। अब इंडिकेटर जो ग्लोबली आपको देखने मिल रहे थे और इंडिया में जो देखने मिल रहे हैं ना, थोड़ा डिफरेंस है इसमें। अगर आप इंडिकेटर देखेंगे तो इसमें आपको थोड़ा सा स्ट्रेट टाइप के जो हैं वो देखने मिल रहे हैं। जो ग्लोबली टेस्ट हो रहे हैं उसमें राउंड शेप के हैं, तो थोड़ा बहुत चेंजेस जो हैं इंडिकेटर्स में देखने को मिल रहे हैं हल्के।
तो बहुत सारे मॉडल जो है 2004 में आने वाले हैं। आपको कौन सा मॉडल पसंद है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। यहाँ वीडियो एंड करते हैं, ख्याल रखिए, ध्यान रखिए और देखते रहिए, बहुत सारे वीडियोस आपके आते रहेंगे। बाय।
It's not a game. It's a rage thing.